नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो हमारा बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हिंदी से जो है हमने प्रैक्टिस सेट उठा दिया है और शुरू से जो कि हिंदी का इतिहास है वहाँ से हमने शुरू किया है। तो इतिहास जैसे ही हमारा इतिहास का क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा फिर हम अगला जो है वर्णमाला हमारा पहला टॉपिक होता है हिंदी का, तो वहाँ से फिर हम स्टार्ट कर दें, क्योंकि इतिहास से भी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं हर एग्जाम में, सुपर टेन में भी बनता है और स्पेशली ये बिहार शिक्षक भर्ती के लिए बनाया जा रहा है, तो बिहार शिक्षक भर्ती के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एक बार प्रश्नों का कलेक्शन देखिएगा कितना महत्व अच्छा है आप लोगों के एग्जाम के लिए। तो आप लोग ये सोच कर मत देखिएगा कि ये सिर्फ बिहार शिक्षक भर्ती के लिए है, आपको सुपर टेट के लिए भी काम आएगा ये हमारा वीडियो। और इसमें जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, ये सबसे बड़ी विशेषता है इस प्रश्न के। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और बाकी चीज़ें जो स्टैटिक जीके की हमने वीडियो रोक दिया और कंप्यूटर वाला जो वीडियो हमने रोक दिया उसको मैं करा दूंगा, आप टेंशन मत लीजिएगा, उसको हम करा देंगे, एक डेढ़ महीने की बात है बस, उसके बाद हम वो चीज़ें फिर से शुरू करने वाले हैं। तो पहले आप बिहार शिक्षक भर्ती पर फोकस करिए, क्योंकि सामने आपको दिख रहा है और जिसकी कोई कल्पना ही नहीं की जा रही है अभी सरकार के द्वारा, उसके बारे में सोचने से कोई मतलब नहीं है। तो ये चीज़ अपने दिमाग में रखिएगा। अगर आप बिहार शिक्षक भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर फॉर्म भरिएगा। तो चलिए चलते हैं और आज का हमारा पहला प्रश्न है कि किस वर्ष में हिंदी भाषा को क्रियान्वित करने करने स्वीकृति का प्रस्ताव था। तो कब किया गया था, हिंदी को स्वीकृत किया गया था हिंदी भाषा को, वो आपको बताना है हमारे संविधान में। बहुत अच्छा डेट है, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है ये किया गया था। ध्यान रखिएगा, ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। पूछा जाता प्रश्न देखिए यूपीएसआई 2017 के जो है एग्जाम में कई बार देखिए तीन बार ये प्रश्न, एक ही प्रश्न जो है पूछा गया है। तो आप सोच सकते हैं कि इन सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, क्योंकि हर ना किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और यहाँ से पूछा जाता है, सुपर टेट में भी पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन तो इतिहास से आता ही है हिंदी के। दूसरा प्रश्न है कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा में हिंदी को भारत संघ की कौन सी भाषा का दर्जा दिया गया है, वो आपको बताना है इसमें से प्रश्न नंबर दूसरे में। तो किसका दर्जा दिया गया है, तो वो हो जाएगा राजभाषा का दर्जा दिया गया है। डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। देखिए ये भी तीन बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो सोच सकते हैं आप लोगों के लिए कितना महत्वपूर्ण है ये प्रश्न। प्रश्न नंबर तीसरा है कि हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर तीसरा का। तो हिंदी दिवस जो है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस की बात हो रही है, किस डेट को मनाया जाता है? तो 14 सितंबर को मनाया जाता है। डी वाला विकल्प जो है हमारा तीसरा का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौथा। प्रश्न नंबर चौथा है कि हिंदी भाषा किस लिपि से लिया गया है वो आपको बताना है। तो जो हिंदी भाषा की लिपि होती है वो होती है देवनागरी लिपि, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। गुरुमुखी लिपि की बात करें तो पंजाबी उंजाबी जो होता है गुरुमुखी लिपि के अंतर्गत आता है और ब्राह्मणी से देवनागर ब्राह्मणी लिपि से देवनागरी लिपि का निर्माण होता है। ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। ये देखिए, ये कई बार, कितने बार देखिए एग्जाम में पूछे जा गए क्वेश्चन है, तो बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है पांचवा, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा तथा इसकी देवनागरी लिपि को स्वीकार किया गया है? अब अनुच्छेद पूछ दिया है प्रश्न नंबर पांचवा का, तो कौन सा अनुच्छेद है? तो तीन सौ तिरालीस अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक है जो वो जो है इससे रिलेटेड होता है। तो सी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा प्रश्न नंबर पांचवा का, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर छठवां है कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस ए के अंतर अनुपालन में भारत के राष्ट्रपति ने राजभाषा आयोग का गठन किया था, कब किया था? सन भी पूछा जाता है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तीन सौ चौवालीस ए के तहत राजभाषा गठन का जो है, राजभाषा के लिए गठन किया गया था, एक आयोग का गठन किया गया था और वो आयोग 1955 में गठन हुआ था। खेर महोदय थे, उनके जो है नेतृत्व में ये गठन किया गया था। तो इस तरह से हमारा ये वाला विकल्प जो है छठवां का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सातवां। प्रश्न नंबर सातवां कि हिंदी की आदि जननी किस भाषा को कहा जाता है? वीडियो 2015 में पूछा गया है, किसको कहा जाता है? तो संस्कृत को कहा जाता है। बी वाला विकल्प जो है प्रश्न नंबर सातवां का आदि जननी कहा जाता है संस्कृत को, ध्यान रखिएगा। इससे रिलेटेड हम इतिहास से रिलेटेड लगभग हिंदी के हम 100 प्रश्न करेंगे, तो दो पार्ट में करेंगे, पार्ट वन ये है और पार्ट टू इसके बाद आएगा, तो ये भी बात ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर आठ, लिपि की आवश्यकता होती है किस रूप में जो है लिपि की आवश्यकता होती है वो आपको बताना है। तो लेखन में होती है, सी वाला विकल्प जो इसका सही हो जाएगा, वही पहचान होता है। प्रश्न नंबर नौवां है कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ हुआ था, किस अभिलेख में हुआ था, वो आपको बताना है प्रश्न नंबर नौवां का। तो ये जो है देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है तो वो जय भट्ट के जो शिलालेख थे उसमें जो है इसका उल्लेख मिलता है इतिहास के, तो नौवां का हमारा बी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर दसवां, वर्णमाला हिंदी, वर्णमाला हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है वो आपको बताना है। जो वर्णमाला की हिंदी होती है वो किस लिपि में लिखी जाती है?
तो आसान है, डी वाला विकल्प देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। केवीएस पीजीटी में पूछा गया प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह, भारत के संविधान के डैश डैश में हिंदी की, हिंदी को भारत की राजभाषा बताया गया है, वो अनुच्छेद आपको इसमें बताना है। अभी हमने इस पर चर्चा कर भी चुके हैं, तो अनुच्छेद तिरालीस ए है, सी वाला विकल्प जो है ग्यारह का सही हो जाएगा, तीन सौ तिरालीस ए है। प्रश्न नंबर बारह है कि हिंदी डैश डैश भाषा की उत्तराधिकारिणी है, तो किसका उत्तर उत्तराधिकारिणी है, मतलब एक तरह का उसके बाद आने वाली भाषा है, तो किसकी, तो संस्कृत की ही है। सी वाला विकल्प जो है हमारा बारह का सही हो जाएगा। यूपीएसआई 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर तेरह है कि संसार की प्रमुख भाषाओं में हिंदी का स्थान है, कौन सा स्थान है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर तेरह का। तो हिंदी की अगर हम बात करें तो वो तेरहवें तीसरे स्थान पर आती है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा इंग्लिश, फिर उसके बाद चीनी, उसके बाद जो है हिंदी का नाम आता है बोली जाने वाली में विश्व में बात हो रही है, तो सी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। और भारत में तो पहले हिंदी आएगा, उसके बाद बंगाली का दूसरे स्थान पर नंबर आता है, वर्तमान स्थिति की बात हो रही है। प्रश्न नंबर चौदह है कि भाषा लिखने के लिए प्रयुक्त चिन्हों के व्यवस्थित रूप को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं, भाषा लिखने के लिए व्यवस्थित लिखने के लिए प्रयुक्त चिन्हों के व्यवस्थित रूप को क्या कहते हैं, तो उसको हम कहते हैं लिपि कहते हैं। तो डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। कई लोग व्याकरण मारेंगे लेकिन ये गलत है, लिपि होगा। चिन्हों के व्यवस्थित रूप को पूछ रहा है तो वो लिपि होता है, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। और वो भी लिखने की बात हो रही है तो ध्यान रखिएगा। व्याकरण से तो शुद्धता की तो ज्ञान होता है ना। प्रश्न नंबर पंद्रह है कि ब्राह्मणी ब्राह्मणी से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर पंद्रह का। तो किस लिपि की, तो देवनागरी लिपि की। मैं बता चुका हूं कि ब्राह्मणी से ही देवनागरी लिपि का निर्माण हुआ है। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर पंद्रह का। बहुत अच्छे प्रश्न है, सभी ना किसी ना किसी एग्जाम में पूछा जाता है और यही प्रश्न, यही टॉपिक को, इसी क्वेश्चन को थोड़े बहुत घुमाकर फिर से नए एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसीलिए हमने सोचा कि इतिहास के पहले जितने भी हिंदी के क्वेश्चन हैं वो आपको करा दिया जाए। आपको पता होगा कि पचहत्तर नंबर के क्वेश्चन हिंदी में पढ़ेंगे पढ़ेंगे बिहार शिक्षक भर्ती में, तो सोच सकते हैं बहुत महत्वपूर्ण है। प्रश्न नंबर सोलह है कि हिंदी को विकास प्रदान करने वाली भाषा कौन सी है? तो हिंदी को विकास प्रदान करने वाली भाषा कौन सी है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर सोलह का। तो कौन सी भाषा है, तो वो हमारी हो जाती है अपभ्रंश।
बी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। देखिए हिंदी का यहाँ क्रम क्या होता है, पहले देखिए, पहले नंबर पर संस्कृत आता है, उसके नंबर पर पाली आता है, उसके नंबर पर प्राकृतिक आता है और उसके नंबर पर जो है अपभ्रंश जो है चौथे नंबर पर आता है और पांचवें नंबर पर जो है हिंदी आती है। तो अपभ्रंश के बाद निर्माण जो भाषा का होता है वही जो हिंदी कहलाती है। तो इनका क्रम भी ध्यान रखिएगा, पूछ सकता है कभी क्रम बैठाने की बात करें तो। प्रश्न नंबर सत्रह की अवधी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है वो आपको बताना है अवधि। तो किस अपभ्रंश से हुई है, प्रश्न नंबर सत्रह का रहा है तो अर्धमागधी से हुई है, ध्यान रखिएगा। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। पूर्वी हिंदी अर्धमागधी से निर्माण होता है तो उसे अवधि भी समझ सकते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है कि हिंदी मूल उत्पत्ति किससे मानी जाती है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर अठारह का। तो हिंदी की मूल उत्पत्ति किससे मानी जाती है वो आप इसमें बताइए। तो अठारह का हमारा जो विकल्प सही होगा वो शौरसेनी अपभ्रंश से मानी जाती है खड़ी बोली हिंदी का। तो सी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। राजस्थानी हिंदी, पश्चिमी हिंदी का भी निर्माण इसी से हुआ है, तो ये भी आप समझ सकते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस। प्रश्न नंबर उन्नीस है कि वाराणसी, गोरखपुर, आरा के मध्य कौन सी भाषा बोली जाती है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर उन्नीस का। तो कौन सा भाषा बोली जाती है, तो ये यहाँ पर जो भाषा बोली जाती है ये यहाँ पर भोजपुरी बोली जाती है। ए वाला विकल्प जो है उन्नीस का हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर बीस और ब्रज भाषा का केंद्र क्षेत्र कहाँ है, तो सबको पता है कि मथुरा में होता है। ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। ये सभी ना किसी किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है तो ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर इक्कीस है कि बोली का क्षेत्र जब थोड़ा विकसित हो जाता है और उसमें साहित्य की रचना होने पर वह क्या बन जाती है वो आपको बताना है। तो वो क्या बन जाती है, वो एक तरह का उपभाषा बन जाती है। तो सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। और हिंदी के पांच उपभाषाएं हैं, आपको पता ही होगा, तो सी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर इक्कीस का। आगे चलते हैं, पांच उपभाषाएं आपको पता है ना हिंदी के कौन कौन सा होती है, जैसे कि राजस्थानी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी और एक होता है पहाड़ी हिंदी। तो हिंदी की ये पांच उपभाषाएं हैं, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर बाईस है कि बुंदेली का क्षेत्र कौन सा है, बुंदेलखंड वाला क्षेत्र आप इसमें से छांटना है प्रश्न नंबर बाईस का कौन सा हो जाएगा, तो झांसी, जालौर और दतिया वाला जो क्षेत्र होता है ये बुंदेलखंड के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, यूपी के दक्षिण में पड़ता है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तेईस, जिस भाषा का अनुवाद किया जाता है उसे क्या कहते हैं आपको बताना है। तो उसको हम क्या कहते हैं, स्रोत भाषा कहा जाता है। डी वाला विकल्प जो इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर तेईस का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौबीस, ब्रज हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत आती है वो आपको बताइए प्रश्न नंबर चौबीस का। तो किस भाषा के अंतर्गत आती है? ब्रज जो हिंदी होती है, तो ये जो है किसके अंतर्गत आएगी? पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आएगी। तो विकल्प हमारा कहाँ है? अच्छा देखिए ब्रज हमारा क्षेत्र मथुरा यूपी के पश्चिम साइड में पड़ता है, तो इसी तरह हम पश्चिमी हिंदी के साथ जाएंगे। 24 का हमारा जो विकल्प सही होगा बी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 25 है कि पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? पूर्वी हिंदी क्षेत्र की बात हो रहा है तो कौन सी? तो जयपुरी, क्योंकि ये पश्चिम में आता है, राजस्थान के क्षेत्र में आता है, तो डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। बाकी तीनों पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आएंगे, पूरब साइड। ऐसे दिशा के आधार पर भी आप प्रश्न का उत्तर खोज सकते थे। प्रश्न नंबर 26 है कि निम्न में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में बोली जाती है? उत्तर प्रदेश की आपको इसमें से बताना है। प्रश्न नंबर 26 कौन सी बोली है? देखिए बुंदेली भी उत्तर प्रदेश में आएगी, कन्नौजी भी आएगी, तो ये दो हो जाएगा ऐसे ऑप्शन इसमें। चलिए इसको छोड़ देते हैं, इसका दो विकल्प हो सकता है, बांगरू और हथौड़ी ये नहीं हो सकता है, ये किसी दूसरे बांगरू जो हरियाणा में बोले जाते हैं, हरियाणा वाला क्षेत्र में, तो ये जो होता है ए वाला विकल्प और सी वाला दोनों हो जाएगा, दोनों यूपी में आएंगे, तो ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 27 है कि मथुरा और वृंदावन में मुख्यतः कौन सी भाषा बोली जाती है? तो यहाँ पर आपको पता होगा, अभी हमने करा चुके हैं, ब्रज भाषा का क्षेत्र है ये, 27 का हमारा डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 28 है कि निम्न में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में नहीं है? उत्तर प्रदेश में इसमें से कौन सी बोली नहीं है वो आपको बताना है। तो कौन सी बोली? कन्नौजी अभी हमने बात की, ब्रज भाषा मथुरा क्षेत्र में, भोजपुरी बना अपने वाराणसी वाले क्षेत्र में इधर ही पड़ता है, तो सी वाला विकल्प मेवाती जो है इसके अंतर्गत नहीं आएगा, अट्ठाईस का सी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर 29 है कि कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है, इसमें से कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 29 का। तो कौन सी? पंजाबी जो है प्राचीन भाषा के अंतर्गत नहीं आती है, सी वाला विकल्प जो है हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 30, कौन सी बोली बिहारी की नहीं है? बिहारी के अंतर्गत इसमें से कौन सी नहीं आएगी? जयपुरी। ये देखिए कई बार ये प्रश्न घूम चुका है, अभी हमने आगे कर चुके हैं, तो ये वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। मगही, मैथिली और भोजपुरी ये सब बिहारी के अंतर्गत आते हैं। प्रश्न नंबर 31, पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया था? बताइए, पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया था वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 31 का। तो श्रद्धालाल फुल्लौरी जो थे उन्होंने किया था। डी वाला विकल्प जो है हमारा 31 का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 32 है कि निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में नहीं? फिर वही क्वेश्चन देखिए, एक ही क्वेश्चन को कितनी बार घुमाकर पूछ रहा है। बी वाला विकल्प जो सही हो जाएगा। राज जयपुरी जो है राजस्थान पश्चिमी हिंदी राजस्थानी के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर 33, जयपुरी का स्थानीय नाम आपको बताना है कि क्या होगा। तो देखिए जयपुरी को जो है स्थानीय नाम में हम ढूढ़ाड़ी भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, का बहुत फेमस क्वेश्चन है, पूछा जाता है। डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौंतीस है कि उत्तर प्रदेश में कौन सी भाषा नहीं बोली जाती है, वो आपको बताना है। उत्तर प्रदेश अवधी बोली जाती है, कन्नौजी की बात कर ही चुके हैं, ब्रज भाषा बोली जाती है, तो पहाड़ी हिंदी जो है पहाड़ी क्षेत्र में बोली जाएगी। बी वाला विकल्प चौंतीस का सही हो जाएगा। पैंतीस, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास किससे हुआ है? आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास किससे हुआ है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर पैंतीस का। तो देखिए आधुनिक शब्द जब लग जाए तो आधुनिक शब्द, और वहां से हमारा जो आता है, मैंने बताया ना कि पहले संस्कृत आता था, उसके बाद पाली आता था, उसके बाद प्राकृतिक आता था, उसके बाद अपभ्रंश। तो आधुनिक का निर्माण इसी अपभ्रंश से हुआ है और अपभ्रंश के बाद हिंदी का नंबर आता है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर छत्तीस है कि आधुनिक भारतीय आर्य काल का, आर्य भाषा का काल कब से कब तक माना जाता है, वो आपको बताना है प्रश्न नंबर छत्तीस का। तो एक हज़ार ईसाई ईस्वी से अब तक का काल ये माना जाता है, सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सैंतीस, लौकिक संस्कृत डैश डैश और डैश डैश अपभ्रंश हिंदी भाषा का उचित विकास क्रम है, रिक्त स्थान के लिए उचित विकल्प कौन सा होगा? मैंने वही बताया, क्रम पूछ दिया है, यहाँ पर क्रम पूछा है कि पहले संस्कृत आएगा, उसके बाद संस्कृत के बाद कौन सी भाषा आती है वो आपको बताना है। तो देख, चलिए देखिए, देखिए पहले संस्कृत, संस्कृत, उसके बाद पाली, उसके बाद प्राकृतिक, उसके बाद प्राकृतिक आता है, ध्यान रखिएगा प्राकृतिक लिख नहीं पा रहा हूँ इस पर, प्राकृतिक, और उसके बाद जो है अपभ्रंश आता है। अब इसमें मिल कौन रहा है वो आपको बताना है। तो देखिए पहले संस्कृत, संस्कृत के बाद जो है आएगा पाली, और पाली के बाद आएगा प्राकृतिक। डी वाला विकल्प हमारा मिल रहा है, सैंतीस का डी वाला विकल्प देखिए मिल रहा है, पाली के बाद प्राकृतिक वही मिल रहा है विकल्प, डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर अड़तीस, हिंदी का मानक रूप किस भाषा से विकसित हुआ है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर अड़तीस का। तो इस प्रश्न का चर्चा अभी हमने पीछे किया और उसी प्रश्न को घुमाकर फिर से पूछ दिया है यहाँ पर। तो मैंने बताया था ना कि पश्चिमी हिंदी, और पश्चिमी हिंदी में खड़ी बोली आती है, ध्यान रखिएगा। तो बी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनतालीस, मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर आदि क्षेत्र में निम्नलिखित से कौन सी बोली बोली जाती है वो आपका। अब जब मथुरा लगा है तो ब्रज से तो कोई बोली नहीं जाएगा ज़्यादा, सी वाला विकल्प उनतालीस का सही हो जाएगा।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चालीस, निम्नलिखित में से प्राचीन भाषा आर्य भाषा कौन सी है वो आपको बताना है। प्राचीन भाषा भी यहाँ पर पूछ रहा था, वहाँ पर आधुनिक भाषा पूछ रहा था। अभी इससे पहले वाले जो कुछ प्रश्न मैंने किया था उसमें कौन सी भाषा है प्रश्न नंबर चालीस का, तो प्राचीन वैदिक संस्कृत तो ही होगा, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। पहले ये आता है, दूसरे पर ये आएगा, तीसरे पर ये आएगा, चौथे पर ये आएगा और पांचवें नंबर पर हिंदी आता है। प्रश्न नंबर इकतालीस, दिए गए विकल्प में द्रविड़ परिवार की भाषा कौन सी है वो आपको बताना है। और द्रविड़ परिवार की भाषा दक्षिण की भाषा के मतलब, और दक्षिण की भाषा में इसमें से कौन सा विकल्प होगा, तो कन्नड़ हो जाएगा। सी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर बयालीस, हाड़ौती बोली कहाँ बोली जाती है, पूछा जाता है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न। हाड़ौती बोली कहाँ बोली जाती है, प्रश्न नंबर बयालीस का रहा है, तो कहाँ पर, तो ये राजस्थान में। डी वाला विकल्प जो है हमारा बयालीस का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं और अगला हमारा क्वेश्चन है तिरालीस, रागड़ी बोली, रागड़ी बोली कहाँ बोली जाती है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर तिरालीस का। कुछ बोलियों से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन ये चीज़ समझकर आप वीडियो को देखिएगा कि ये सुपर टेट में भी है, ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। प्रश्न नंबर तिरालीस का हमारा जो है हरियाणवी हो जाएगा। रागड़ी बोली जो है हरियाणा वाला क्षेत्र में बोली जाती है, ये बोली हो जाता है। बाकी हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, एक फोटो मैं वहाँ पर शेयर करूँगा जिसमें जो है एक पेड़ पर जो है सारी जो है बोलियाँ और जो मुख्य बोलियाँ हैं जो और विकसित बोलियाँ हैं, क्षेत्रीय बोलियाँ हैं, उनका सब विस्तार से जो है ट्रिक के माध्यम से मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम भी जुड़ना मत भूलिएगा, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। प्रश्न नंबर चौवालीस है कि इनमें से कौन सी बोली मध्य प्रदेश की प्रमुख बोलियों में से नहीं है। मध्य प्रदेश की इसमें से कौन सी एक बोली नहीं है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर चौवालीस का। तो कौन सी, तो बांगरू, बांगरू सी वाला विकल्प ये हरियाणा वाला क्षेत्र में बोला जाता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। बाकी बुंदेली, मालवी, निमाड़ी ये मध्य प्रदेश के क्षेत्र में बोली जाती है। प्रश्न नंबर अब आ जाते हैं पैंतालीस पर, बघेली बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर पैंतालीस का। कौन सा विकल्प सही होगा, तो ये जबलपुर क्षेत्र में अभी हमने ऊपर कर लिए हैं, तो सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर छियालीस है कि पुरानी हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी के मिश्रण से उत्पन्न नई जबान कौन सी होती है। इससे कौन सी नई जबान उत्पन्न होती है, प्रश्न नंबर छियालीस का रहा है। कौन सी हिंदुस्तानी हिंदी भाषा का निर्माण होता है इससे, इन सभी भाषाओं से। डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सैंतालीस है कि पश्चिमी हिंदी की कितनी बोलियां हैं वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर सैंतालीस का थोड़ा अंदर पूछ दिया है, डी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर सैंतालीस का। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, वहां पर मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा, फोटो के रूप में रहेगा, आप वहां से देख सकते हैं, बहुत अच्छा फोटो है।
प्रश्न नंबर अड़तालीस है कि किसी भी सीम-, सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली स्थानीय भाषा को हम क्या कहते हैं? सीमित क्षेत्र में बोली जाती है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम बोली कहते हैं। एक सीमित क्षेत्र होता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। टीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर उनचास है कि भाषा को बोलते समय होने वाले उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं? तो उसको अनुतान कहते हैं। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि रोम लिपि का प्रयोग किस भाषा में के लिए नहीं होता है? रोम लिपि का प्रयोग किस भाषा के लिए नहीं होता है वो आपको बताना है। तो जो है कुल्लई भाषा के लिए नहीं होता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। तीनों के लिए रोम भाषा, रोम लिपि का उपयोग होता है। तो ये पचास प्रश्न है। पार्ट वन था इस टॉपिक से रिलेटेड, पार्ट टू है एक और आएगा पार्ट टू, उसके बाद ये हमारा टॉपिक पहला जो हिंदी का इतिहास है वो समाप्त हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लेकर आएंगे वर्णमाला, और वर्णमाला के से भी ऐसे क्वेश्चन होंगे वो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए सभी क्वेश्चन होंगे। ऐसे प्रश्न मैं चुनिंदा आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you, thank you for watching this video.